हेलो एवरीवन, आज के सवाल जवाब में हमसे क्वेश्चन पूछा है मिस सलोनी ने, जो जानना चाह रही हैं कि 12th के बाद Ph.D करने में कितना टाइम लगता है। मैं आपको पूरा सीक्वेंस बताती हूँ। देखिए, 12th के बाद आप करते हैं अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट, ठीक है, जिसे हम अंडर ग्रेजुएशन भी बोलते हैं, जो 3 से 4 साल की होती है मिनिमम। उसके बाद आप करते हैं post graduation, that is PG, जो कि होती है 1 से 2 साल की, डिपेंडिंग अपॉन द कोर्स जो भी आपने सेलेक्ट किया है। और उसके बाद आपको एक एग्जाम देना पड़ता है जिसे हम बोलते हैं UGC NET। उसके बाद आप कहीं जाके एनरोल होते हैं Ph.D में। तो Ph.D करनी है उससे पहले आपको ये पूरी जर्नी कंप्लीट करनी पड़ेगी 12th के बाद। अब Ph.D में एडमिशन मिल गया तो उसमें आप ऐसे मानिए कि 3 से 4 साल तो आपके मिनिमम लगेंगे, और ये एक्सटेंड हो सकते हैं 7-8 सालों तक भी, डिपेंडिंग अपॉन तुम कितने कन्वीनियंटली अपना काम कंप्लीट कर पाते हो। ठीक है, दैट्स इट। चलिए, अगर आपके पास भी कोई Career Related Question है लिख दीजिए हमें Comment Section में।